हेलो फ्रेंट्स वागत था आपके अपने यूट्यूब चलनला स्टडी पॉर एक्जामिनिसन में दोस्तो आज हम लोग डिसकस करेंगे जहारखंड जीके का पार्ट टू ठीक है दोस्तो पूरा का पूरा पूरा जो है हम लोग एनाइसिस करेंगे डिसकस करेंगे उस कोस्ट स्राइगे तो जो जहां देखेंगे दुस्तों जो जेर्खंड यूज स्रीज चला रहे हैं आप हमारे साथ बने रहे है इस वीडियो में आंतक बने रहे हैं दोस्तों पार्ट वान को देखने के लिए उसका लिंक डिस्विशन वाक्स में दिया हूआ है वहाँ करते हैं दोस्तों आज का सेशन शुरू करने से पहले जो जहारखन जी के का पार्ट वन में जो कोस्टन में लास्ट में आप लोगों के लिए छोड़ा था कि पूछा था कि इसका एंसर क्या होगा आप अपने कॉमेंट बॉक्स में जवाब दिजिए तो दोस्तों यह नंबर भूमिज विद्रो जो है आपका 1832 से 33 तक जो है यह हुआ था 1832 से 33 तक ठीक है भूमिज विद्रो ठीक है दोस्तों यह जो है सिंग्भूम छेत्र में यह विद्रो हुआ था भूमिज विद्रो जो है सिंग्भूम छेत्र में हुआ था ठीक है चलिए दोस्तों अब हम को देखना है बारी की से कोई भी सेक्शन छूटे नहीं तो जार्खन राज का ग्रामीन छेत्रफल कितना हो सकता है तो जार्खन राज का ग्रामीन छेत्रफल जो है वो आपका 77,922 वर किलोमेटर है ठीक है इसका राइट आपका नंबर भी 77,922 वर किलोमेटर जो है आपका ज जारखंड का ग्रामीन चेतरफल है दोस्तों जारखंड का कूल चेतरफल जो है वो आपका 79,714 जो है वर किलोमेटर है ठीक है ना 79714 वर किलोमेटर जाहे है ये कुल छेतरफ़ल है जारखंड का और उनमें से जो है एक बहुत बड़ी छेतर जो है आपका गरामी छेतरफ़ल आयाता है जो कि 7,922 वर किलोमेटर है ठीक है तो इसका राइट रस होजएगा आपका नमबर B और दोस्तों सहरी जो छेतरफ़ल है बिरानबे ठीक है सहरी जो छेतरफ़ल ठीक है तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया कि गरामी छेतरफ़ल कितना है तो वो आपका 7,922 वर किलोमेटर होगा ठीक है चलिए आगे देखते जो नेक्स्ट कोशन है नेक्स्ट कोशन दोस्तों आपका नमबर 2 जार्खन विधान स सभा में अनुसूचित जन जाती है तो आरक्षित सीट की संख्या कितनी है ठीक है ना सीटों की संख्या कितनी है जार्खन विधान सभा जो चुनाव होती है उनमें से जो है एक आसी जो है सीट है टोटल जो निरवाचित होती है तो उनमें से जो है अनुसूचित जन जाती के लिए जो है कितनी seat reserve किया गया है ठीक है ये question पूछ रहे तो दोस्तो 28 seat thay 28 seat जो है अनुशुचित जाते है जिसको st बोलते है ठीक है स्वरक्षित seat ST seat जो कि 28 28th seat 28 seat जरखन विधान सभाब में ठीक है और दोस्तो आपका नो सीट आपका अनुशुचित जाती हो के लिए कई लिए जो है अपका 9 सीट है ठीक है जार्खन विदानसभा में और 44 जो है अनरेजभत सीट है ठीक है अनारक्चीत सीट कितने है वह है इंपका 44 ठीक है आगे देखते होजों कॉश्शन का ढुश् necesita याहा यहां पे पूच रहा है कि जार्खन राय's में जो पूरूसों का साक्षर्टा दर क्या है महिलाओं का अलग होता है पूरूसों का अलग होता है और सभी कमिला के अलग निकला जाता है ठीक है तिहां पे पूछ रहा है कि पूरूसों का साक्षर्टा दर क्या है तो दोस्तों इसका राहिट रहा है आपका नंबर B 76.84% जो है जहरकन राज के पूरुसों की साक्षर्टादर है B इसका राइटरस हम जाएगा दोस्तों कूल साक्षर्टादर जहरकन का 66.41% है कूल जहरकन की साक्षर्टादर जो है वो है 66.41% यह Qaktion जो है कभी बार पूछा जा चुका है दोस्तोем dose大家 हो सकता है आगे भी पूछा जा सकता है ठीक है दोस्तों महिलाओं का सक्षर्टादर जार्खन में आपका 55.42% है ठीक है 55.42% महिलाओं का है ठीक है दोस्तों सरवाधिक सक्षर्टादर वाला जीला राची है जो कि आपका 76.06% जो है राची का सक्षर्टादर है जो कि पुरे जार्खन म जो जिले हैं उनमें से राची जिले का सरवाधिक साक्षारता दर है ठीक है जो कि आपका 76.06% है और दोस्तों सबसे निउन्तम साक्षारता दर जो है आपका पांकुड जिले का है ठीक है पांकुड जिला जो है वो सबसे कम उसका साक्षारता दर है जो कि आपका 48.82% है ठीक ह चुलिए आगे देखते हैं तो नेक्स्ट आपका नमबर फूर नमबर फूर जार्खन राज का पर्थम महिला राजपाल कौन है ठीक है तो दोस्तों इस तरह का कोशन में कंफ्यूजन नहीं हो ना जो वरतमान में हमारे जो राजपाल है वही जो है जार्खन के पहली महिला र मिस्रा ठीक है तो दोस्तों ग्यान सुधा मिस्रा जी जो है यह हमारे राज की पर्थम महिला मुखिन्याइधिस है ठीक है ठीक है ठीक है दोस्तों लक्षमी सिंग जो है लक्षमी सिंग पहली महिला आयोग अध्यक्स थी जार्खन की पहली महिला आयोग अध्यक्स थी पहल महिला में जोबा मांजी ठीक है चलिए आगे देखें तो नेक्स्ट कोशन कौन सा है नेक्स्ट आपका नमबर फाइब नमबर फाइब वर्तमान में जारखन का पे जल एवं सुछत्ता विभाग के मंत्री कौन है दोस्तों इस को मैंने यहां पर इसलिए इंक्लूड किया हूँ क्योंकि इस वार्ष जो है 2019 में जो लोकसवा का चुनाव होगा ठीक है तो उससे डिलेटेड यह कोश्टन है इसलिए मैंने इसको डाला है तो समसे पर देशली देखते हैं कि इसका अंसर क्या होगा तो दोस्तों इसका राइ के मंत्री थे लेकिन 2019 का जो लोकसवा का चुनाव हुआ तो चंदर प्रकास चोधरी जो है अपका ग्रीडी लोकसवा सीट से जो है उन्होंने चुनाव लड़ा और वहां से जो है जीत हासिल की तब उनका जो है जब सांसद बन गया तो क्या हुआ कि वो सीट को जो है जो मं आजशू कोटे से है इनको जो है मंत्री बनाया गया ठीक है दोस्तो यह जुगल सलाई से जो है विधायक है रामचंदर साहिस ठीक है दोस्तो निलकंड सिंग मुंडा निलकंड सिंग मुंडा जो है ग्रामिन विकास विवाग के मंत्री है निलकंड सिंग मुंडा ठीक है औ और दोस्तों यहाँ पे रामचंद्र चंद्रवन्सी, ठीक, यहाँ पे confusion नहीं होना है रामचंद्र साइस और चंद्र वंसी में, ठीक, रामचंद्र चंद्र वंसी जो है अभी पेजलर रम सुझतर विभाग के मंत्री है, एंको स्वास्त चिकित्सा और परिवार कल्यान थब्लेक यह आपके एत्रे ब्रहमन में मिलता है तो इसका ईसका राइत्रन आपका नंबर बी एत्रे ब्रहमन में जो तो जारखंद को पुंड या बुम्म के नाम से जाना गया है थीक है पुंड महान्के चलिए ना महाभाण सीफिर ठीक है यह पुरान में जरकंड को मुंड कहा गया है मुरंड या मुंड और दोस्तों यहां पर महा भारत महा भारत के दिग्विजाई परू में इस खेतर को पुंडरिक देश कहा गया या तो फिर पसु भूमी भी कहा गया है महाभारत के दिविजय पर नामक एक गरंथ है उसमें जो है इसको पुंडरिक देश और पसु भूमी भी कहाई गया है दोस्तों समुद्र की प्रियाग परसस्ती में जो है जारखंड का उलेक मुरूंड देश के नाम से उलेक है मुरूंड दोस्तों इस परकार का कोष्टन आता है इन सभी को भी करना बहुत ही जरूरी है कहीं से भी कोष्टन को छोड़ना नहीं है सारे के सारे कोष्टन को बनाना है छारखंड में सबसे पुराने ऑवस्यस की सकाल के मिले हैं जो कि धारकंड में सबसे पुराने आवसेस पुरु पासानकाल के मिले हैं जो कि दोस्तों आपका एक हजार नहीं एक लाग जो है इसा पुरु के हैं और इन में से बहुत सरे पत्थर की कुलहाडी, फलाक, बैधनी, खुरचनी, बहुत तरह के समान मिला है जो कि आपका सिंग्भुम चेतर से मिला है, राची, हजारी बाग, ये न सब चेतरों से जो है, उत्कन में मिला गया है, ठीक है, चलिए आगे देखते हैं तो next question कौन सा है, next आपका number 8, जारखंड में पहाडिया विद्रो कब हुआ था, ठीक है, पहाडिया विद्रो को जारख जो है, ये पहाडिया विद्रो को ही कहा जाता है, ठीक है, जन जातियों में, ठीक है, तो दोस्तों पहाडिया विद्रो जो है, सबसे पहले आपका 1772 से लेकर 1772 तक हुआ है, ठीक है, और दोस्तों इसी विद्रो में जो है, महेशपूर की रानी ने जो है, इसमें सहयोग कि आपका 1781 के टाइम में जो है 1781 के टाइम में खुल कर इस विद्रो में उन्हें साथ दिया ठीक है। दोस्तों यहां पे 1767 से लेकर 1770 तक आपका ढाल विद्रो हुआ था ठीक है? roof आपका 1767 से लेकर 1770 तक जो है धाल विद्रो हुआ था जो कि अपका अंग्रेजों के विरूद जो है पहला बिगूल इसी छेत्र से जो है आपका बजाया गया था ठीक है बजा था इसी छेत्र से फुका गया था अंग्रेजों के विरूद दोस्तों धाल विद्रो जो है पहल जगनात चाट को इसके नेत्रित में जो है यह विद्रो हुआ था शता सो शर्सर से लेकर सथब्रो तक जगनात जगनात डाल यहां पर 1820 टक तमार विद्रो ठीक है दोस्तों तमार विद्रो का जो मुख कारण था तमार विद्रो होने का वहाँ के आदिवासियों का जो भूमी से उन्हें वंचित कर दिया गया था उनकी जमीनों को छीण लिए गया था दोस्तों इसका प्रारम जो है आपका 1782 में हुआ था ठीक है छोटा नागपूर छेतर में हुआ था दोस्तों और उराओं जन जातियों दुवारा ये किया गया था ठीक है किया गया था दोस्तों यहाँ पर आये हम लोगों देखतें इसका 1831 से लेकर 1632 दोस्तों 1831 n 32 तक आपका कोल विद्रो विद्रो जिसका न Convention of मानकी और बिंद्राई जो है सिंद्राई और बिंद्राई मानकी के द्वारा ये हुआ था और दोस्तों ये जो है मुंडा जन जाती का विद्रो था ये ठीक है और इस विद्रो में जो है हो जन जाती के भी लोग जो है खुल कर साथ दिये थे ठीक है अपका कोल विद्रो में कोल विद् परदर नहीं होगा सारा कोस्टन हम लोग कभर करवा देंगे जांजाते जोगरफिक कोस्टन हो उद्धोग जलपरपात हो इतने भी यह सारे के सारे हम लो कभर कर देंगे ठीक है अब सिर्फ हमारे साथ बने रहे हैं चलिए आगे देखते को सन्सक्ज आपका नंबर नाइन, नमबर नाइन दो जारखन में 1857 का विद्रो सरव पर्थम कीस जीले से प्रारम हुआ था, ठीक है, दोस्तों कोस्टन यहाँ पे है, 57 जो 1857 का विद्रो था, उनसे भी जो है कोस्टन आएगा, तो किसी भी को हम लोग को छोड़ना नहीं है, सभी छेतर को देखना है, तो दोस्तों यहाँ पे 1857 का विद्रो जो हुआ था, सरव पर्थम वो आपका देवघर में हुआ था, ठीक है, देवघर के आपका रोहीनी गाउं में सेनिको के दुबारा विद्रो शुरू कर दिया गया था, कब कर किया था दोस्तों आपका 12 जून, यह आपका डेट पू रामगर दुनों जगा पे जो है, सिपाईयों ने वहाँ पे विद्रो कर दिया था, और दोस्तों इसका मुईख केंदर था राची, ठीक है, इसका मुईख केंदर जो है, वो राची था, ठीक है, चलिए आगे दिखते, दोस्तों नेस्ट कोसन अपका नमर 10, स्याम कृष्न सहाई के निमंतरन में गांधी जी, कॉंग्रेसी नेता, ब्रज किस्वर बावु के साथ राची किस वर्स आए थे, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ जीदी पूझाया कि गांधी जी जो है, सरोपर्था जारखन आये थे, तो किसके साथ आये थे, तो वो आपका कॉंग्रेसी न सहयोग आंदुलन के समय था, उस वक्त जो है, यह आये थे, ठीक है, उनेस सो सत्रह में, चलिए आगे दिखते हैं तो नेक्ट कोशन कोन सा है, नेक्ट दोस्तों आपका नंबर 11, दोस्तों नेक्ट कोशन है आपका नंबर 11, कॉंग्रेस का तिरपनवा अधिवेशन कहां हु तिरपनवा अधिवेशन हुआ ठीक है, और दोस्तों यह आपका 19, और 20 मार्च को हुआ ठीक है, और दोस्तों इसकी अधिखता जो है आपका मुलाना अबुल कलाम आजाद ने किया ठीक है, मुलाना अबुल कलाम आजाद उन्होंने जो है, इनसकी अधिखता की थी, दोस्त तो इस अधिवेशन में सिर्फ एक मात्र जो है प्रस्ताव पारित किया गया था जो कि सत्यागरा पर था ठीक है ना और दोस्तों इस अधिवेशन के दोरान जो है सुभास चनर बोस की अधिक्षता में अखिल भारतिय समझोता विरोधी सम्मेलन आयोजित किया गया था इसी सम्मेलन में जो है फारवड ब्लोक फारवड ब्लोक का अस्थापना भी हुआ था ठीक है फारवड ब्लोक के बारे मैं आपका पढ़ई होंगे दोस्तों आगपुर 29 समाज की अस्थापना की सुवार्स हुआ था तो दोस्तो छोटा आगपुर 29 समाज की अस्थापना जो है आपको 1915 में हुआ था ठीक है और इसकी अस्थापना जो है जुवेल लकडा ने किया था जुवेल लकडा जो है इसके संस्थापक है जुवेल लकडा दोस दोस्तो छोड़ानागपुर नित समाज जो है यह एक पहला जो है ऐसा संगठन था जो कि गेर अदिवासी संगठन था जो कि सभी समुदाई की लोग इसमें थें ठीक है दोस्तो 1912 में आपका Christian Students Organization का जो है स्थापना हुआ था Christian Students Organization ठीक है जो कि इसका स्थापना जो है अपका संस्थापक जो थें वो आपका जे बार्थोलमन थे इन्हें ही जो है जारखंड राईज का आंदोलन का जनमदाता माना जाता है जे बार्थोलमन को जे बार्थोलमन ठीक है जे बार्थोलमन को जो है जारखंड का जारखंड र 1950 दोस्तो जार्खन पार्टी का अपका स्थापना हुआ था ठीक है दोस्तो ये जार्खन पार्टी जो है ये पहले आपका आदिवासी महासाभा था ठीक है जो कि आपका आदिवासी महासाभा का पहले जो जब इसका स्थापना हुआ था उसका नाम था छोटा नागपूर थाल परगना अधिवासी सभा का गठन व best blij अरतीस में इसको जो है आकऊंञु्ज्ञry नवे कानल सेंट राटाश में ए जिंए्ट्वक है न वे ऐस को पूत्ता हैत जैपाल सिंग्स के बारे में भी आगे पढ़ेंगे बढ़ियां से ठीक है तो 1950 में आपका झारखन पाटी के स्थपना हुआ था जो की नाम परिवर्टत के आगे था आधिवसी मासवा का ठीक है और इसका स्थापक जो था आपका जैपाल सिंग्स है और उस तो 1965 में आपका ब बिर्षा सेवा दल का स्थापना हुआ था दोस्तों इसका संस्थापक थे आपका ललीत कुजूर चलिए आगे देखते हैं तो next question कुछा है next question number 13 राची में राजभवान का निर्मान की सवर्स हुआ था तो दोस्तों राची में राजभवान का निर्मान जो है आपका 1931 में हुआ था तो इसका राइट है आपका नमबर 1 जो चावनी परिशद है उसकी अस्थापना आपका 1942 में हुआ था ठीक है उनेस्थापनी परिशद का और 1957 में दोस्तों राची में आकासवानी केंद्र की अस्थापना हुई थी ये आपका हो गया राजभवान ये आपका चावनी परिशद चावनी परिशद और 1957 में दोस्तों आपका अकासवानी केंद्र नोट कर ली जगे दोस्तों अपने बुक में अकासवानी केंद्र और모शन्र Belgian विसु विद्धालें चलिए आगे देखते हमते हैं ापका नंबर 14 नंबर 14 जो है जारखंड के कुल छेतर फल का कितना परतिसत भुभाग 1 भूमी है तो दोस्तो इसका राइट है जो है का आपका नंबर 1 29.5 पर्सेंट जो है जारखंड का कुल छेत्र फल का जो है आपका वन भूमी है ठीक है 29.5% दोस्तों ये question भी maximum times जो है पूछा गया question है और आगे भी पूछ सकता है ठीक है तो 29.5 for 5% बहुत है असान question दोस्तों चलिए आगे देखते हैं तो next question है आपका number 15 number 15 है पाठ छेत्र जारखंड का सबसे उचा भूभाग है पारशनात पहाडी को छोड़ कर इस छेत्र की ओसत उचाई कितनी है ठीक है पारशनात पहाडी को छोड़ कर जारखंड का सबसे उचा भूभाग पाठ छेत्र है ठीक है तो इसकी ओसत उचाई कितनी है तो दोस्तों और हजारी बाग पठार का ओसत उचाई 600 मीटर है ठीक है ये जो है जारखन का दूसरा उचा भुग भाग है और दोस्तों डेर सो से 300 मीटर जो है ये आपका राजमहल की पहाड़ी जो है उसकी ओसत उचाई है ठीक है राजमहल की जो पहाड़ी है उसकी ओसत उचाई डेर सो स से 300 मीटर है ठीक है चलिए आगे देखते हैं तो नेस्ट कोस्चन है आपका नंबर 16 दोस्तो नंबर 16 है 17 लोकसभा का चुनाव अप्रेल मई 2019 जारखन में कितने चर्णों में संपन हुई दोस्तो यहां पे जो है 17 लोकसभा भी जो 2019 में लोकसभा का चुनाव जो है खतम हुआ है ठीक है नहीं सरकार बनी है के अंदर में जो पहरे की सरकार थी वहीं बनी है फिर से तो दोस्तो यहां पे इसका राइट असे आपका नंबर सी ठीक है चार चर्णों में जो है जारखन में जो है जारखन में लोकसभा चुनाव का संपन हुआ ठीक है और कितनी लोकसभा का चुनाव था आपका सत्रमी लोकसभा का चुनाव ठीक है चलिए आगे देखते हैं तो नेक्स्ट कोस्टेन है आपका नंबर सेवेंटीन नंबर सेवेंटीन दोसो जार्खन के मुईख मंत्री स्री रगवर्दास दुवारा वीत्य वर्ष 2019 है तू कुल कितने करोर रूपय का बजट पेस किया गया ठीक है यहां पे कोस्टन पूछ रहा है कि जार्खन के मुईख मंत्री स्री रगवर्दास दुवारा वीत्य वर्ष 2019 है तू कुल कितने करोर रूपय का बजट पेस किया गया ठीक है तो दोस्तों इसका राइटन सुझाएगा आपका नंबर ए 85,429 कर करोर रूपया राज़स्व विए के लिए आपका बजट पेस किया गया है इसी में इन्क्लूट दोस्तों आपका 85,429 में 65,803 करोड रूपया राजस्व विए के लिए है और 19,626 करोड पुझिगत विए के लिए है ठीक है हो जी गत भी एक के लिए ठीक है चलिए आगे दिखते हैं तो नेस्ट है आपका नंबर 18 दोस्तों नेस्ट कोशन आपका नंबर 18 बजट 2019 में मुख्य मंत्री स्री रगवर्दास ने दोस्तों यहां पे 1200 होगा ठीक है ना 1200 लिखा हुआ है तो किसानों को मदमक्खी पालन से ज जो है गोस्ता की है मुख्य मंत्री ने 1200 किसानों को मदमक्खी पालन से जोड़ने के लिए मीठी करांती मीठी करांती की सुरुवात किया है ठीक है ने गोस्ता किये शुरू करने की बजट 2019 में चलिए आगे देखते हैं तो नेस्ट कोशन है आपका नंबर 19 नंबर 19 दोस्त सुजलाम योजना किया है यह मैं बता दू आपको कि यह हर खेत तक पानी पहुचाने का एक योजना है सुजलाम सुफलाम जो कि आपका दुमका जीले से सुरू किया गया है सुजलाम सुफलाम हर खेत तक पानी पहुचाने का एक योजना है जो कि दुमका जीले से यह सुर चाने का है तुमका जिले से शुरू किया गया है ठीक है सुजलाम सुफलाम चलिए आगे देखते दर्स्तों दोस्तों नेक्ष्ट आपका नंबर 20 जहारखंड का मुख्य सचीव दोस्तों यहां पर सचीव होगा ठीक है सचीव यहां पर लिखना तोड़ा से मिश्टिक से दोस्तों अभी वर्तमान में सुदिर तिरपाटी जहारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्षे दोस्तों इनसे पहले मुख्य सचीव जहारखंड के सुदिर तिरपाटी ही थे अभी यह आपका जहारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्षे और वर्तमान में डीके तिवा दोस्तों कमल नयurm चोबी जार्खंड टी आध्युन होगने वर्तमान में यह जार्खंड के डी जीपी है पुलिस महानिधेशकं को बोलते हैं वह भी वर्तमान में ठीक है और दोस्तों विज़संकर θα 160 пох2020 टैके 7 पर सब गहने उतार लिए जाते हैं पर गोदना दुसरी दुनिया तक साथ जाता है ये कहावत किस जन जाती के बीच पर चली थे तो दोस्तों इस तरह का भी कोशन को हम लोग देखना है ठीक है क्योंकि जारखंड के एक्जाम में इस तरह का भी कोशन आता है ठीक है और बैसि जाता है ये कहावत उराव जन जातियों के बीच पर चलीत है चलिए आगे देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपका नमबर 22 झारखंड राईज में ऋर्वाधिक गरम जलकूंड किस जिले में अवस्तिते थे तो दोस्तों जार elkaar जारखंड राईज में सर्वाधिक गरम जलक वही जो है गर्म-जलकुंड है टीक है उसका नाम है आपका सुरिय कुंड जो है कई बार जो है उचा गया question है सुरिय कुंड की चरिया दोस्तों नेस्ट पोसा है आपके नंबर 23 बडाकर नदी का उद्गा मस्थल कौन सा है तो इसका एंसर हो जाएगा नंबर A उत्री छुड़नागपूर का पठार दोस्तो बडाकर नदी का जो लंबाई है वो आपका 225 किलो मीटर है ठीक해 बढ़ाकर नदी जो है तामुदार नदी में जाके गिरती है और दोस्तों ये किस-किस छेत्र में ये बहता है मतलब अफ्फा छेत्र सा कौन-कौन सा है तो वो आपका हजारी बाग, गिरीडी और धनबाद तीन जिले जो है इनका अफ्फा छेत्र है गुमानी नदी का उद्ग Одक्ह Sell गमचосьयागी ओधल राजमाल की पाढ़ी मरकंटक की पाढ़ी यापका सो नदी का है अरप कांची नदी Tit श्थित है तोस्वार्ण रेखा नदीक का जो सहयक नदी यह आपका कांची नदी आ है ठीक है इसका यह सहयक नदी है लेकिन दसम जल परपात जो कांची नदी पर ही स्थित है दो स्थित है यह पर पड़ा है ठीक है दस धराय होने के कारण जो है इसकी नाम दस सम जल पर पड़ा है 130 फीट उचाई पर है राची से 26 किनोमेटर के दूरी पर है और कांची नती पर इस्थीत है चली आगे देखते हैं दोस्तो नमबर 25 है नमबर 25 दोस्तो जारखन में कुल कितने विधान सदस्यो की संख्या है तो दोस्तों इसका राइट एंसर क्या होगा वह आपको को मैं देना है बिना देखे यल के इसका हैं सही अंशर क्या उगता होका पूछ सकते हैं दोस्तों और दोस्तों अभी तक जो चनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं मैं उनसे फिर से रिक्वेश्ट करने चाहूँ है कि प्ली चनल को सब्सक्राइब करें और बगल के बैल रेकों को जोड़ दबाए तक ये इतने अवी लिटेस्ट रहेंगे वह आप तक तुरन्त पहुंचेगे तो चल दोस्तों मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में